और उसके बाद मनीष जी 16 अगस्त को दर्शकों को अभी गूगल पे चले जाइए तो फोटो मिलती है कि आपको इस तरह से वो जो फोटो उस दौर की हैं कि सड़क पे, फुटपाथ पे, पार्क पे इस तरह से लाशें बिखरी हुई थी, कोई लाश उठाने वाला नहीं था क्योंकि आतंक इतना था। और ये तीन हज़ार तो ऑफिशियल फिगर है, कुछ लोग कहते हैं पाँच हज़ार, कुछ लोग कहते हैं दस हज़ार, यानी दिल्ली दंगे की हम लोग बात करते हैं, इसका बाप था वो कलकत्ते में मुस्लिमों द्वारा हिंदुओं का किया गया नरसंहार। और उस नरसंहार को ये समझिए कि जरा congress जो कहती है कि मेरा कोई लेना देना नहीं, ये गांधी और नेहरू जो माउंट बेटन के साथ बैठकर टेबल पर चाय पीते थे, इनकी मनीष जरा मिली भगत समझिए कि कलकत्ते में जो उस समय का वाइसराय था माउंट बेटन, उसका बताते हैं कि आदेश हो गया था कि कलकत्ते में सेना के होते हुए सेना को कहा गया था कि तुम उस दिन बैरक में ही रहोगे। वो सोहरावर्दी, क्योंकि उस समय तत्कालीन प्रधानमंत्री हुआ करता था बंगाल का, तो उसने पुलिस को आदेश दिया था और उसने बाकायदा लिखित उसका उसका लिखित दस्तावेज़ है कि उसने कहा था कि जो हत्यारे बुलाए थे कि तुम लोग निश्चिंत रहो, पुलिस को आदेश दे दिया गया है कि तुम्हें कुछ नहीं करना है। यानी अनाथ छोड़ के निहत्थे हिंदुओं पे, निर्दोष हिंदुओं पे वो हत्यारों की भीड़ टूट पड़ी थी। पाँच हज़ार, दस हज़ार, भगवान जाने कितने मारे गए। तीन तो तीन हज़ार तो सरकारी दस्तावेज़ बताते हैं जो लाशें उठाई नहीं गई थी, सड़कों पर बिखरी पड़ी थी। अब गूगल पे आप लोग चेक कर लेंगे। लेकिन मनीष जी ये ये हत्याकांड चलता रहता, उसको एक वही के एक उस समय की उसी मुस्लिम लीग के नेता का ही एक बयान आपको पढ़ के सुनाता हूँ कि उसने जो लिखा है, उसने गोपाल पाठा की भूमिका यहाँ से मनीष जी शुरू होती है कि सत्रह अगस्त को गोपाल पाठा ने भारत जयती वाहिनी में अपने युवकों के साथ हिंदुओं की रक्षा करने की योजना बनाई। और यास्मीन खान ने द ग्रेट पार्टीशन में लिखा है कि हमने सोचा था कि अगर पूरा क्षेत्र पाकिस्तान बन गया तो अधिक अत्याचार और दमन होगा, इसलिए मैंने अपनी सभी लड़कों को एक साथ बुलाया और कहा कि अब जवाबी कार्रवाई करने का समय आ गया है। उन्होंने अपनी देशभक्ति उन्होंने अपनी देशभक्ति करते हुए माला, जिसके 18 से 20 तारीख तक गोपाल पाठा और उनके लोगों ने मुस्लिम लीग के हमलावरों को अधिक नहीं तो समान मात्रा में नुकसान पहुँचाने लगे। ध्यान देने की बात यह है कि मुस्लिम लीग के विपरीत गोपाल पाठा ने मुस्लिम महिलाओं और बच्चों या वृद्धों या और अशक्तों को नहीं छुआ था, लेकिन प्रतिशोध के केवल दो दिन बाद 19 अगस्त तक मुसलमान अपने आप को असुरक्षित महसूस करने लगे थे। इसके बाद 21 अगस्त को बंगाल में वायसराय का शासन लागू कर दिया गया था। इस आदमी ने मनीष जी ये फ़ोटो जिनकी है गोपाल पाठा, ये जब निकले अपने दल के साथ तो इन्होंने मुंह तोड़ उत्तर दिया और वो तब वो मुसलमान थर्राए हत्यारे, वो लोग भागने लगे और तब वायसराय शासन वहाँ लगा। लेकिन मनीष जी जरा ये दर्शकों को बगल में भी दिखा दीजिए, जनसत्ता के पत्रकार का ट्वीट है एक साल पुराना कि इन गोपाल पाठा के साथ, जहाँ पहले पढ़ दीजिए उसके बाद भी बता दीजिए।
ये।
सन 90 से तिरानवे तक कोलकाता के जनसत्ता में रहा, लेकिन मुझे पता नहीं लगा बंगाल दंगों के महानायक गोपाल पाठा जीवित हैं। अरे, उनका निधन 2005 में हुआ। इसका इसका कारण भारत के प्रति, अपने समाज के प्रति मेरी उदासीनता है। जो उदासीनता है, वो उदासीनता जो अभिजात चेतना प्रायोजित है, उससे ना मिलने का दुख है। ये तो ये तो मुझे भी मतलब 2005 तक ये ज़िंदा थे गोपाल पाठा।
गोपाल पाठा जी ले कलाई खुल जाती ना congress की भी, मुस्लिम लीग की भी और हिंदू मुस्लिम एकता की और गंगा जमुना तहजीब की। तो ये ये जरा सोचिए अब ये ये जनसत्ता के करस्पॉन्डेंट थे उस समय, ये तब लिखा है उन्होंने, फ़ोटो भी है।
ओ, ये तो बहुत पीड़ादायक है, बहुत पीड़ादायक। ये मीम भीम करने वाले लोगों को भी मुझे लगता है कि समझना चाहिए कि गोपाल पाठा का बलिदान क्या है। इस देश में बचपन से हमें तो यही सिखाया गया कि बस गांधी नेहरू के भारत को कैसे कोई बहकाए। और ये उसी बंगाल में जहाँ जोगिंदर नाथ मंडल था, वहीं एक दलित गोपाल पाठा थे।
आ, नहीं नहीं मनीष जी, अगर ये दर्शक ये जान ले कि जरा आप डिटेल में जाइएगा तो आप गोपाल पाठा ने वो काम किया था कि जो मैं बता रहा हूँ कि कलकत्ते में हज़ारों हिंदू एक दिन में कत्ल कर दिए गए थे। ये संख्या हज़ारों में नहीं, ये संख्या लाखों में होती। ये अकेला आदमी जिसने, जिनका अपना एक दल था, अपना एक वो गुट था, और ये जब सड़कों पर निकले तो दो दिन में उनके दांत खट्टे कर दिया। इतिहासकार लिखते कि बराबर का जवाब दिया और भाग खड़े हुए वो मियाँ। और जब उनको मार पड़ने लगी मनीष जी, उसके आगे कांग्रेसी कुकर और उस मोहनदास करमचंद गांधी की करतूत का बताता हूँ। ये भी दर्शक सुन ले, मैंने को पढ़ना ही पड़ेगा कि हरे कृष्ण शर्मा द्वारा लिखित पुस्तक ए हिस्टोरिकल, एक historico historic historico political retrospection of deeds of single eyed Mahatma Gandhi के ऊपर है मनीष जी है कि गांधी जी वायसराय की साड़ी शाही गाड़ी में घटना स्थल पर पहुँचे, शांति और अहिंसा की अपील की और मुसलमानों को अज्ञानपूर्ण मुसलमानों के अज्ञानपूर्ण पाप को क्षमा करने को कहा कि इनको भूल जाओ, इनको क्षमा कर दो जिन्होंने हज़ारों हिंदुओं को मौत के घाट उतार दिया था, कि उन, उनके क्षमा करने को कहा। तब गोपाल पाठा ने उनके उपदेश और अहिंसा के अर्थ को मानने से इनकार कर दिया और महात्मा गांधी से कहा कि गीता हमें उपदेश देती है कि जो अत्याचार और अत्याचार को सहन करता है वह अत्याचारी से अधिक पापी है और गीता के अनुसार अनुसार अहिंसा का सही अर्थ हिंसा का अंत करना है। गोपाल पाठा ने गांधी जी से आगे पूछा कि जब वे हिंदुओं को जब मुसलमान हिंदुओं को क्रूरता से मार रहे थे तो वे अपने प्रिय मुसलमानों को अहिंसा का उपदेश देने क्यों नहीं आए? और आगे कहा कि अब नोआ खोली नोआ खाली जाकर देखो कि तुम्हारे प्यारे मुसलमान व हिंदुओं पर किस प्रकार की किस प्रकार की अहिंसा का आचरण कर रहे हैं। तुम एक आँख वाले पूर्वाग्रही महात्मा हो। ये था गोपाल पाठा का चरित्र, ये था गोपाल पाठा का व्यक्तित्व, जिन्होंने गांधी को गांधी का मुँह काला कर दिया था जब ये वहाँ पे अहिंसा की नौटंकी चलाने गया था, जब हज़ारों हिंदुओं की लाशें जल गई और जब पलट के जवाब दिया जाने लगा तो ये पहुँच गया वहाँ पे अहिंसा की अपनी दुकान खोल के अहिंसा की पोटरी कि इनको क्षमा कर दो। वो इसको शर्म नहीं आई थी इस मोहनदास करमचंद गांधी को कि ये कह रहा था कि हत्यारों को क्षमा कर दो, इनके पाप भूल जाओ। तब गोपाल पाठा ने क्या जवाब दिया वो मैंने अभी आपको पढ़कर सुनाया है। तो ये मनीष जी, गोपाल पाठा को उन्नीस सौ सैंतालीस से 2005 तक समझिए इन कांग्रेसी शासन में 50-60 साल में बिल्कुल ब्लैक आउट कर दिया गया। उस आदमी की घनघोर उपेक्षा की गई, क्योंकि उसके ये कारनामे जो थे, ये गांधी और नेहरू और congress और गंगा जमनी तहजीब और सांप्रदायिक सद्भाव और सबने मिलकर आजादी की लड़ाई थी। ये पूरा पाखंड जो 60-65 साल इस देश को पढ़ाया गया, जिस पूरे उसके आंखों में पट्टी बांधी गई जिस पाखंड की, उस पाखंड की धज्जियां उड़ा देती है गोपाल पाठा की कहानी कि गांधी से उस आदमी ने कहा था। और दर्शक जान लें, ये जब वाइस राय की शाही गाड़ी में मेहमान बन के पहुंचा था, दामाद बन के अंग्रेज सरकार का मोहनदास करमचंद गांधी, तो मनीष जी मालूम है ये, ये आपको जो फ्रीडम एट मिडनाइट किताब है जो फ्रांसीसी पत्रकारों ने लिखी, उसमें इसका वर्णन है कि ये अपने एक बगल में उस हुसैन, हुसैन शहीद सोहरावर्दी और दूसरे बगल में उस मुजीबुर रहमान, शेख मुजीबुर रहमान, यही दोनों हत्यारे थे। और ये दर्शक जान ले कि हिस्ट्री में, वर्ल्ड हिस्ट्री में, क्योंकि इतना बड़ा नृशंस हत्याकांड था कि इसकी पूरी दुनिया में चर्चा हुई थी। और हुसैन शहीद सोहरावर्दी को बुचर ऑफ कलकत्ता कहा जाता है आज भी, उस, उस हत्याकांड के समझिए छिहत्तर सतहत्तर साल बाद, और उसको बुचर ऑफ हिस्ट्री ही लिखा जाता है, बुचर ऑफ कलकत्ता। और उस आदमी को ये अपने एक तरफ सोहरावर्दी और दूसरे तरफ मुजीबुर रहमान को लेकर ये महात्मा गांधी, महात्मा कहना तो खैर उस आदमी को अपने आप को अपमानित करना है, महात्मा शब्द का अपमान है जो उसको महात्मा कहे। मोहनदास करमचंद गांधी इन दोनों को लेकर मनीष जी शांति की अपील करने निकला था कलकत्ते की सड़कों पर, वाइस राय की गाड़ी पे और पुलिस के संरक्षण में ये हिंदुओं को शांति और अहिंसा का पाठ पढ़ाने निकला था। जिन हिंदुओं की घरों औरतें विधवा हो गई थी हजारों हिंदुओं की, और पता नहीं कितने बलात्कार हुए थे मनीष जी उसमें। ये बड़ा नृशंस कांड है। तो इसीलिए कहा 16 अगस्त की तारीख को अगर आप भूलते हैं तो आप अपने उस इतिहास को भूलते हैं और आने वाले खतरों को भूल भूलते हैं, उनसे पट्टी बांधते हैं कि किस तरह से वो गंगा जमुनी तहजीब और सांप्रदायिक सद्भाव जो बताते हैं उसको नंगा किया था गोपाल पाठा ने। इतना ही संतोष था ये अगर ये पहुंच ना गया होता वाइसराय की फौज लेके गांधी वहां पे अहिंसा, शांति और अहिंसा का पाठ पढ़ाने, तो उनको जवाब मिल गया होता। और जवाब उन्होंने 17 और 18 तारीख को गोपाल पाठा ने दिया था, और वो वो जवाब भी बहुत भयंकर था, बिल्कुल जैसे भगवान शिव ही उतर आए थे। लेकिन।